तो सबसे पहले हम लेंगे एक मिक्सी का जार और इसमें डालेंगे एक कटोरी भर के चावल। आप चाहे तो इस चावल की जगह 1 कप चावल का आटा भी ले सकते हैं और ये सब स्किप कर सकते हैं। तो हमें चावल को मिक्सी में बहुत अच्छे से पीसना है, बिल्कुल जितना बारीक हो सके उतना बारीक। हमने चावल को 2 मिनट तक मिक्सी में चला लिया है। तो ये हल्का दरदरा है लेकिन इसका लगभग आटा बन गया है। अब हम एक दूसरे पैन में गर्म करेंगे पानी। तो जिस कटोरी से हमने 1 कप चावल लिया था उसी से हमें नाप के 10 कप पानी लेना है। जितना चावल का आटा है उससे 10 गुना हमें इसमें पानी डालना है। और उसके बाद जो हमने आटा बनाया था वो इसमें डाल देंगे और गैस की फ्लेम को बिल्कुल हाई करके इसको लगातार चलाते हुए हमें पकाना है। ये नीचे पे चिपक जाता है, इसलिए आपको इसको लगातार चलाते रहना है। इसको पकाने में लगभग 10 से 12 मिनट लग जाएंगे। ये अभी आधा पका है और थोड़ा सा गाढ़ा हुआ है, लेकिन हमें इससे कई ज़्यादा इसको गाढ़ा करना है और बिल्कुल शाइनी करना है। तो लगभग 10-12 मिनट हो गए हैं, ये थोड़ा शाइनी शाइनी हो गया है और अच्छा सा गाढ़ा भी हो गया है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। इसको हमने लगभग 12 से 15 मिनट पकाया था। ये ठंडा होकर और थोड़ा ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। अब हम इसमें बाकी चीज़ें डालेंगे। इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच जीरा, आधा चम्मच नमक। इसमें नमक बहुत कम डलता है क्योंकि पापड़ बहुत पतले पतले बनते हैं और वो बहुत जल्दी खारे हो जाता है अगर नमक ज़्यादा हो। 1 पिंच मीठा सोडा। तो ये सारी बेसिक चीज़ें हैं जो आपको डालना ज़रूरी है, लेकिन आप चाहे तो इसमें कुछ और चीज़ें डाल के इसका टेस्ट और बढ़ा सकते हैं। इसको हमने एक बार अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी बारीक कटी सूखी लाल मिर्च, ज़्यादा नहीं डालनी है, बस थोड़ी सी, आधा चम्मच, और थोड़ा सा बारीक कटा हरा धनिया। हरे धनिया की जगह आप इसमें सूखी मेथी भी डाल सकते हैं। इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो हमारा पापड़ बनाने का बैटर बिल्कुल तैयार है। अब हम इसके पापड़ बनाएंगे। उसके लिए हमें धूप में एक प्लास्टिक शीट बिछानी है और उसके ऊपर हम एक एक चम्मच करके ये बैटर डाल के इसको गोल गोल फैला लेंगे। आपको इसको बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना, आपको इसको थोड़ा मोटा रखना है क्योंकि ये सूख के बहुत पतला हो जाता है। ऐसे ही हम थोड़ा थोड़ा बैटर लेके इसके अच्छे से सारे पापड़ बना लेंगे। बस आपको इसको ज़्यादा पतला नहीं करना है। इस बैटर से लगभग 100 पापड़ तक बन जाते हैं और इसको बनाने में टाइम भी बहुत कम लगता है। लगभग 10 मिनट में आपके सारे 100 पापड़ बन जाएंगे। इनको हमें तेज़ धूप में लगभग 1 से 2 दिन सुखाना है।
सूखने के बाद पापड़ कुछ ऐसे हो जाते हैं। ये बहुत अच्छे से सूख गए हैं। अब मैं आपको फ्राई करके बताता हूँ। तो हमने कढ़ाई में तेल गरम करा है, हम इसमें वो पापड़ डाल देंगे और पापड़ डालते ही बहुत अच्छे से फूल जाएगा। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।